Hey guys, once again, मैं सुमते को फिट से बहुत-बहुत सौनद करता हूँ आपका Hotel Management घलपर YouTube चानल पे Guys, जासा कि मैंने अपने पहले की वीडियो में बताया था Jindal School of Hotel Management JSHM के बारे में उसके करिकुलम के बारे में पूरी डीटेल से बताया था मैंने तो अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और साथ साथ यहां उपर आए बिटन में भी मैं दे देता हूँ तो वहां से जागर कि आप देख सकते हो गयाँटेट हमने जो डिंटर के लिए LM देख संब चांप साथ के लिए में एक साल में दो वाड आड में होते हैं तू legislator लिया जाता है यहां पे every year so summer batch is in August and winter batch starts in January means एक batch का admission जो है वो अगस्त में लिया आता है और दूसरे batch का admission यहाँ पे जनवरी में लिजाती है तो अभी हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पे अगस्त का admission के लिए तो जो अगस्त का admission है उसके batch size के बारे में discuss करेंगे यहाँ पे तो batch size जो है वो अगस्त का है 40 से 50 students का means 40 to 50 students का ही admissions होगा यहाँ पे अगस्त में और फिर जो जनवरी में admissions होते है इसमें जो दूसरा टेक लिया जाता है admission का उसमें 10 to 15 students का admissions होता है guys JSHM के classes यहाँ पे 17 September से start होने वाले हैं और guys जो अभी 2020 का syllabus होगा वो 40% first year के syllabus में से theory होगा means first year का syllabus होता है उसमें 40% syllabus जो है वो सिर्फ theory का होगा और 60% होगा उसमें practical आपके करवाए जाएंगे guys JSHM का जो admission process है यह 100% online होगा guys online application form का जो link है वो आपको नीचे description box में मिल जाएगा तो आप उस link पे click करके जा सकते हो और यह application form online आफिल कर सकते हो और जो इसके charges है जो इसका cost है वो है RS 1000 तो 1000 रुपिया इसके charge है entrance exam के लिए और बाकी सब detail लेने के लिए कुछ भी अगर आपको जानना है तो यह screen के ओपर आपको contact number दिया गया है CHM का तो आप जिंदल School of Hotel Management में call करके बाकी सब detail ले सकते हो जो भी आपको पूछना है क्योंकि अभी बहुत से students के पास उनका mark sit नहीं है उनके result नहीं है हाथ में लेकिन पता है कि अभी सब लोग pass हो चुके हैं क्योंकि government ने announce कर दिया है तो आप यहाँ पे अपना hall ticket भी upload करेंगे अपना form फिल कर सकते हैं तो यह एक अच्छी बात है यहाँ पे जो लोग के पास अभी उनका mark sit नहीं है result नहीं है हाथ में तो वो लोग भी यह form को fill कर सकते हैं क्योंकि सभी लोग अभी pass हो चुके हैं और इस application form को submit करते ही candidate के email पे syllabus और interest का कुछ solve question paper जो है आपको मिल जाता है और जो यह exam होता है यह 30 minutes का exam होता है total आदे गंटे का यह आपका exam होता है जिसमें 10 marks आपके English से पूछे जाते हैं 15 marks का Maths का question होता है 5 marks आपके logical reasoning and 5 marks general knowledge से पूछे जाते हैं और यह exam आपके MCQ format मिले जाएंगे गाइस अगर आपको अपने selection के chances improve करने हैं तो मेरे तरफ से एक tips है कि आप अपना पूरा sample paper जो आपको email पे मिलेगा तो उसको आप अच्छे से पूरा पढ़के जाएं समझके जाएं और क्योंकि यह exam जो है यह exam में आपका negative marking नहीं है तो आप पूरे question को touch करें हरे question को आप solve करें और final submit button क्लिक करने से पहले एक बार अपने answer को check कर ले we will see you all the best for the entrance exam